hey guys welcome to physics in playground अब भी आप लोगों का NEET का exam date आचुका है officially उनलोगोंने announce कर दिया है exam कब है 1st of August NEET 2021 का exam pain and paper based exam होगा online वेगरा नहीं होगा जो जैसा था बस वैसा ही as usual जैसे exam देते थे आप लोग वैसा ही देना है जैसा paper NEET 2020, 2018, 2017 में आया था वैसा ही NEET 2021 में आयगा so cut off भी बता देता हूँ 600 प्लस ले करके चलना 610, 615, total कितने मन्त है आपके पास March, मतलम 15 days तो है more than 15 days March के बचे हुए April, May and June and July total कितने हुआ गया April, May, June, July, 4 months 4 months से भी ज्यादा है 4 months बहुत होता है 4 months more than enough है स्रिफ और स्रिफ NEET क्लियर करना है तो काफी है समझे साही तरीका से पढ़ना आप लोगों का physics का question मैं दे चुगा हूँ physics का समझो की 12 question आप लोगों को मिल चुगा कैसे 12 नहीं I think maybe 12 optics से total 4 question optics upload हो चुगा magnetic से 5 and 3 semiconductor semiconductor का 18 minute का video upload है जो की टेलीग्राम पर भी डला है YouTube पर भी डला है उससे 3 साल लगातार question आए थे और आगे भी आएंगे जब तक NEET होगा exam होंगे question आते रहेंगे तो total कितना होगे 4, 5, 9, 12, 12 question आपके हो चुके इसके बाहर नहीं जाएगा बस इतना ध्यान रखना और लगता है कि हाँ ऐसा possible नहीं है 10-15 question है 300 question बच्चे लगाते हो और 10-15 में कैसे आप सारा पकड़ लोगे मैंने जब video release किया था semiconductor का तो मुझे भी नहीं मालूम था बस AME कर दिया था ठीक है कुछ करना था कुछ तो upload तो बस कर दिया था AME बट जब 2-3 साल exam हुआ और लगतार question आए हर साल 2-3 question उसे पूछे ही जाते है हर साल तो फिर मालूम चला कि हाँ काम का था वो तो उसी तरह यह भी सारे काम के हैं बायो आपका पूरा आयत 360 में 360 आएगा अगर पेपर ऐसा रहा तो confirm रहना 2021 में 360 में 360 एक भी question गलत मत करना concept को सही से पगड़ो सारा कुछ सही होगा Cam में अगेन organic डला हुआ है और physical chemistry तो बहुत लड्डू की तरह बना दिया गया PIP पर जही में इसके एक पर paper solve कर लेना और कुछ question मैंने अपने से डाला उसे भी solve कर लेना सारे answer keys देख लेना answer मिला लेना बाकी अगर किसी का answer नहीं होगा तो वह भी Google या कहीं से भी search करके देख लेना अगर confusion हो रहा होगा तब otherwise time based करने का कोई मतलम नहीं बनता so इतना ही है cam में भी अच्छा खासा score कर लोगे अगर ऐसा paper जैसा भी need कर रह रहा 17, 18, 19 और 20 में तो कम से कम 160 out of 180 आप लोगी score करोगे अगर concept clear हो तो formula से काम नहीं चलता है concept clear है तो formula वहाँ पे भी जाकर के आप लोग कर लोगे easily कर लोगे वह अपने आप याद आ जाता है समझे तो concept clear रखना physical organic and inorganic है और physics में तो भाई साब concept करना ही करना होगा 30 question पक्का PIP से आएगा smart work मेरे उपर छोड़ दो hard work आप करो question लगो ऐसा ना कि 10-15 के पीछे ही स्रिफ रहना आप लोग कम से कम नहीं भी तो 300 to 400 per topic question लगो जैसे electro estatic इस पे आप लोग minimum 300 question solve करो जैसे भी कर सकते हो जो dropers है previous year question आप अगर कर चुके हो अच्छे से कर चुके हो तो आप लोग HC Verma and DC Pande यह ही है करने के लिए और जो class 11 12th में है वो अगर देख रहा है तो आप लोग Helly Day Resnick वाकर पढ़ना आपके पास टाइम है पर अभी Helly Day Resnick वाकर पढ़ने का टाइम है concept clear करना होगा Helly Day Resnick वाकर पढ़ना सबसे best book है हरिष चंद्रवर्मा सर भी वही पढ़े थे तभी जाकर के उन्होंने HC Verma बनाया वो खुद भी बोलते है ऐसा ठीक है उस टाइम मैंने भी वही पढ़ा है Helly Day Resnick वाकर एक कोशन अड़ाई अड़ाई गंटे में सॉल्व करवाया करते थे हमारे टीचर जो physics के हुआ करते थे मतला हम अभी भी है थे नहीं सो इतना ही था thanks and best of luck for your exam और 4 देना इस बार साथ में मैंनत करते है और 4 थे exam को समझे बहुत असान से निकलेगा स्रीफ और स्रीफ नीट के लिए सीखना होकना अपने जगा है मिल गया उसके बाद पूरी life है समझे तो स्रीफ और स्रीफ नीट के लिए है नीट पर focus करो